एक सबसे सरप्राइजिंग बात बताता हूँ आपको, लोग kashmir files देखने नहीं जा रहे हैं, लोग उस पिक्चर को देखने जा ही नहीं रहे हैं। सिर्फ एक फालतू की बातें कही जा रही हैं कि पिक्चर हिट हो रही है और बहुत क्रेज़ हो गया है ना। जो हॉल खचाखच भरे हैं ना, वो पिक्चर देखने नहीं जा रहे हैं,
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
वो सिर्फ उस घटना को नज़दीक से देखने जा रहे हैं, कितना सच था वो दुख, वो हेल्पलेसनेस, वो मास रेप, जेनोसाइड, एक्सोडस, अपने घर से निकाल दिए जाने का दुख, अपने ही लोगों द्वारा साथ ना दिए जाने का दुख। ये HINDU होने पे दुनिया के सबसे इंटेलेक्चुअल लोग, दुनिया के सबसे मतलब जो ज्ञान का सेंटर, वो पंडित जिन्होंने दुनिया को सब कुछ सिखाया, उस कम्युनिटी को दख-, दखेड़ दिया गया। उनका मतलब आभार व्यक्त करना चाहिए, उनके चरणों में गिर जाना चाहिए कि तुमने हमें इतना कुछ दिया है। उनको धक्के मार के बाहर निकाल दिया गया, वो ओरिजिनल कश्मीरी। और उस वक्त भारत के अन्य राज्य, भारत सरकार, सत्ताएं कुछ नहीं कर रही थी। ये देखने गए थे लोग, ये कंफर्म करने सिर्फ जा रहे थे कि इंटेंसिटी क्या थी, हो क्या रहा था। और वो जो गवाह बन के जिन्होंने अपनी कहानियाँ बताई, पिक्चर का यही कहना है कि ट्रू स्टोरी पे बेस्ड है। गवाहों ने जो सबूत हैं, जो पेपर्स हैं, जो स्टोरीज़ हैं, उनके बेस पे वो बनी है पिक्चर। तो मैं चाहता हूँ कि आप भी एक बार कंफर्म करके आइए कि पिक्चर में है क्या आखिर। पूरे परिवार के साथ जाइएगा। देख रहा हूँ लोग रोते हुए बाहर निकल रहे हैं, तो थोड़ा सा अगर सीना मजबूत हो, करेज हो, तभी जाइएगा, क्योंकि बहुत कुछ ऐसा दिखाया कि शायद आप देख ना पाएँ। और इमेजिन करिएगा कि अगर आपके साथ वो हो जाए और करने को कह दिया जाए जो पिक्चर में दिखाया गया है, क्या क्या दिखाया गया मैं स्पॉइलर नहीं दूंगा, बहुत कुछ ऐसा दिखाया गया है जो अगर आप इमेजिन भी कर लें उसका एक परसेंट भी, तो आप वहीं पे बेहोश हो जाएंगे। तो इस पिक्चर को या डॉक्यूमेंट्री को या रियलिटी को या हिस्ट्री को जो कहूँ, देखने ज़रूर जाइएगा। और रही बात एक पर्टिकुलर कम्युनिटी से आ, हेट होने की, जैसा प्रोपागेंडा फैलाया जा रहा है ना कि हेट हो जाएगी वगैरह वगैरह, हेट फैलाने के लिए पिक्चर बनाई गई है। सुप्रीम कोर्ट में केसेस हो रहे हैं, हाई कोर्ट ने दो तो रिलीज़ ना करने के तो केसेस रिजेक्ट कर दिए कि नहीं रिलीज़ होगी पिक्चर, तमाम केसेस और हो रहे हैं। तो नफ़रत वाली बात पे एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि उस पिक्चर को देख के, उस स्टोरी को देख के, उस घटना को देख के समझ में आया, जिस इंटेंसिटी से उसको दिखाया गया है, एक कहानी याद आई कि आपको साधु और बिच्छू वाली कहानी याद होगी कि साधु बार बार उस बिच्छू को बचाता है खतरे में जाने से, बिच्छू बार बार उसको डंक मारता है। तो दोनों की अपनी अपनी प्रवृत्ति है। हमारी प्रवृत्ति क्या है?
ये हमें पता है। लेकिन अगर हम ये सोचें कि हम बिच्छू से नफ़रत ना करें, बिच्छू से ना डरें, बिच्छू को कंट्रोल में ना रखें, बिच्छू को अपने एरिया से दूर ना रखें, तो वो हमें एक दिन डंक मारेगा। उसकी प्रवृत्ति है, उससे वो बदलने वाला नहीं है। फिर कोई इंटेलेक्चुअल उड़ता उड़ता आके कहेगा कि नफ़रत क्यों करते हो, उससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो भी तो हम में से एक ही है, इसी दुनिया में रहता है। लेकिन उसका तो कुछ नेचर ही अलग है, उसके लिए वो बिल्कुल सही है, उसके लिए वो बिल्कुल मतलब वो सोच रहा होगा कि मुझे गलत कहा ही क्यों जा रहा है, ये तो मेरा काम है, मुझसे नफ़रत किया ही क्यों जा रहा है, ये तो मैंने सीखा है, मैं डंक नहीं मारूंगा तो मेरा सब एक किताब का पढ़ा लिखा वेस्ट हो जाएगा। तो प्लीज़ थोड़ा सा न्यूट्रल होके, प्रैक्टिकल होके, लॉजिकल होके सोचिएगा। लेकिन क्योंकि जनता रिलेट कर पा रही, क्योंकि जनता हेल्पलेस आज की डेट में फील कर रही है पिक्चर देखते वक्त कि हम उस वक्त कहाँ थे, हमारे पूर्वजों ने उस वक्त कुछ क्यों नहीं किया, तो लोग इसलिए भी देखने जा रहे हैं। लोग मूवी थिएटर हॉल में जय श्री राम, भारत माता की जय, वंदे मातरम के नारे लगा रहे हैं। लोगों को आज उन कश्मीरियों से कनेक्ट फील हो रहा है जो उस वक्त होना चाहिए था। तो ये सोशल मीडिया की देन है, ये इंटरनेट की देन है, ये टेक्नोलॉजी की देन है कि आज सब तक बात पहुंच पा रही है और लोग जा रहे हैं विलिंगली। तो लोग कन्फर्म करने के लिए जा रहे हैं और आप भी जाइए, एक बार हो आइए। और अगर हो आ चुके हैं, देख चुके हैं, तो बताइए आपको कैसा लगा। वीडियो को शेयर करिएगा, अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ बताइए, लोगों को कहिए कि वो भी देखें। मैं कुछ प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, ये बस उतनी सी ही बात है कि हमारा कोई पार्टिसिपेशन नहीं था उनकी हेल्प में। वो जब निकाल दिए गए तो उनको कितनी सहायता मिली मुझे नहीं पता, पर आज की डेट में उन्हें जस्टिस मिले इसका प्रयास मैं चाहता हूँ आपकी तरफ से हो। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।